नमस्कार दोस्तों, हमारी चैनल पर आपका हारदिक स्वाकत है दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे नुस्खे को बना कर दिखाऊंगा दोस्तों जो हर दर्द के लिए एक रामबान दवा है चाहे आपको कमर के दर्द की समस्या हो, खुटनों में दर्द की समस्या हो, जोडों में दर्द की समस्या हो, कलाई के दर्द, हाथ दर्द, बाजू का दर्द यानि आपके सरीर का कोई भी दर्द हो, हर दर्द को चाट जाने वाला नुस्खा है यह दोस्तो मरते दम तक आपको पत्थरी, मुटापा, सुगर, कोलोस्टोल, हार्ड इटेक यानि दिल की बिमारियों का भी सामना नहीं करना पड़ेगा ऐसा च्यमतकारी नुस्ख है और दोस्तो इस नुस्खे को बनाने में भी आपको महज 5 मिन्ट लगीगे और इसके लिए जो पहली मुख्य समगरी है वह है दोस्तो तेज पत्ता दोस्तो तेज पत्ते में तेनिन, फ्लेवउनाइल्ट, अल्कलाइल्ड, यूज्यनौल, लिनलोल, ऐसे ऐ गुण मौजूद है जो आपके शरीर की बिमारियों के लिए एक रामबान दवा है और आपकी सभी बिमारियों के काल की तरह काम करता है दोस्तों डायपटीज और कोलोस्टोल के मरीजों पर अभी कुछ दिन पहले ही तेज पत्ते का एक परियोग किया गया तीस दिन तक डायपटीज और कोलोस्टोल के मरीजों को तेज पत्ते का सेवन कराया गया और यह जो परिणाम मिले दोस्तों वो बहुत आदेक जमतकारी थे, क्योंकि इनके जो diabetes और colostrol के मरीज थे, उनके सिरम गुलकोज में 21-26% तक की कमी देखी गई, साथी उनके colostrol लेवल में भी सुधार देखा गया, उनका जो अच्छा colostrol था वो बढ़ गया, bad colostrol था वो कम हो गया, और दोस्तों, जब आपको colostrol की समस्या नहीं होती, तब आप दिल की बिमारियों, heart attack और heart block जैसी बिमारियों से बची रहते हैं, दोस्तों, तेजबत्ते का प्रियोग करके, या इस नुस्खे का प्रियोग करके, आप अपने सवसंत तंतर, अस्थमा जैसी सांस से जुड़ी बिमारियों का भी इलाज कर सकते हैं, आपकी छाती में चाहे कितना भी पुराना कफ जमा हो, आप उसको भी बाहर निकाल सकते हैं, उसके लिए भी ये एक रामबान दवा है, क्योंकि इसमें anti-inflammatory गुण मोजूर होते हैं, इसे सूजन कम करने के लिए मददगार माना जाता है, और इससे आपकी छाती में जमा बलकम बाहर निकलेगा, जुखाम और खासी के लिए तो ये पहली ही खुराक से असर करेगा, दोस्तों, जिसके अंदर सूजन और दर्द को कम करने वाले गुण भी होते हैं, एक अध्यन के अनुसार, इसकी पतियों में COX2 नामक अंजाइम की गतिविदी को रोकने का काम करते हैं, इसकी पतियां, इस अंजाइम के कान सरीर में सूजन बढ़ सकती हैं, इसके अलावा, इस पत्ते में मौजूद सिनॉल भी सूजन से लड़ने और दर्द को कम करने का काम करते हैं, दोस्तों, यदि आपको फंगल इनफेक्शन की समस्या है, तब भी आप तेज पत्ता और आज के इस नुस्खे का परियोग कर सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर एंटी फंगल गुन है, जो आपको फंगल इनफेक्शन से बचाने का काम करते हैं, यदि आपको वजन कम करना चाहते हैं, आपके पेट पर अतरिक चरबी है, और आप धेरो नुस्खों को अजमा अजमा कर ठक चुके हैं, तो दोस्तों, प्लीज मेरी आपसे एक विन्ती है कि आप इस नुस्खे को जरूर अजमाईए, और रिजल्ट भी आप हमें जरूर बताइए, क्योंकि ये नुस्खा आपकी पेट की चरबी को चाट जाएगा, और आपको बिलकुल सलिम और फिट बना देगा, यदि आपको किड़नी से जुड़ी समस्या हैं, किड़नी और पेसाब की नली में मुझूद पत्थरी के इलाज के लिए भी आप इस पत्ते या इस पत्ते से बने इस नुस्खे का परियोग कर सकते हैं, और आपकी यह समस्या बिलकुल दूर हो जाएगी, क्योंकि इसमें लोरिक एसिड पाये जाता है, जो किड़नी की समस्याओं से आपको रहा दिलाता है, जैसे कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, कि कॉलस्टोल और दिल के लिए तो यह कारगर दवा की तरह काम करता है, आपके इन समस्याओं को बिलकुल दूर करता है, क्योंकि इसमें पर जुरिया नहीं आने देता, आपके चेहरे पर नया गलूल आता है, एंटी एजिंग की तरह है काम करता है दोस्तों, और आपके बालों को भी पोसन देता है, यदि आप इस नुस्खे का कुछ दिन सेवन करेंगे, तो आपके बालों की जड़े मजबूत होंगी, दोस्तों आपके बालों का जड़ना रुख जाएगा, और दोस्तों ऐसा इसलीए है, क्योंकि इस नुस्खे में जो सामगरी प्रयोग है, वो बहुत अदिक चमत्कारी है, तो चलिए आपको बताते हैं कि इस नुस्खे में आपने क्या-क्या सामगरी लेनी है, पहला तो लेने हैं दोस्तों तेज पत्ते लेने हैं आपने 5, 5-6 आप लेसकते हैं दूसरा है लोंग, लोंग भी आपने दोस्तों 5-6 लेनी है और दोस्तों लोंग के गुण भी बहुत अधिक चमत कारी हैं हमारे सरीर को निरोगी बनाने के लिए, इम्यून पावर को बढ़ाने के लिए, cold cough का इलाज करने के लिए, तीसरी से में जो सामगरी है वह है दोस्तो अद्रक, और दोस्तों अधरक का प्रयोग आप अपने स्रीर के दर्द को चाटने वाली ओस्ती के रूम में कर सकते हैं क्योंकि अधरक का प्रयोग करके आप हर तरह के दर्द से चुटकारा पासकते हैं आपने इसके लिए तीन समगरी चाहिए और आपने अधरा कभी एक टुकडा ले लेना है जैसे कि ये हमने लिया आपने इस अधरे को छील कर धो कर साप कर लेना है और टुकडों में काट लेना है जैसे कि ये मैंने काट अब आपने इसमें ये मैंने 5-6 लोग इसमें डाल दी अब दोस्तों आपने इस पानी को तब तक उबालना है जब तक ये आपने डेड़ी गिलास पानी लिया था और उबल उबल कर आदा नहरे जाए और जब दोस्तों यह है उबल उबल कर आदा रहे गया तो दोस्तों आपका नुस्खा रेडी है अब आपने इसको छान कर इसका सेवन करना, इस अरक का सेवन करना है दोस्तों आपने, आप इसमें सवाद के लिए अपने सहद मिला सकते हैं, लेकिन यदि आपको डायवटीस है, तब आप सहद का परियोग ना करें, और इसे एक बात का ध्यान रखे यदि आप पानी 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 पीएंगे, तो उससे भी आपको फाइदा मिलेगा पर यदि आप इस चीज को भी साथ में खाएंगे, तो आपको चमतकारी रिजल्ट बिलेंगे दोस्तों और आपकी यह बीमारियां बिल्कुल दूर हो जाएंगी आपके सरीर की इम्मून पावर बढ़ जाएगी, रोगों से लड़ने की सकती बढ़ जाएगी, आपका सरीर निरोगी बन जाएगा और मरते दम तक आप बीमारियों से बच रहेंगे लाखों बीमारियों की दवा है दोस्तों ये तीन सो बीमारियां आपकी इससे दूर रहेंगी वो तो आपके आज़ पास भी नहीं आएगी तो दोस्तों देर किस बात की है आप इस नुस्खे को आज ही अपने घर पर बनाएं और इस नुस्खे का प्रियोग करें और अपने सरीर को बिलकुल निरोगी बना दें तो दोस्तों यह थी हमारी वडियो यदि आपको हमारी वडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए इसके साथ में आप हमारी चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का इकोन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वले वडियो की नोटिफिकेशन आते रहे धन्यवाद दोस्तों